एक सौ सड़सठ।
शिला पर चली शिला हुई चूर।
गिरी पर चली तो गिरी में पड़ी दरार। वचन सौरभ। Akka Mahadevi.
जन्म,
बारहवीं सदी, कर्नाटक के उडुतरी गाँव, जिला शिवमोगा।
प्रमुख रचनाएँ।
हिंदी में वचन सौरभ नाम से, अंग्रेज़ी में स्पीकिंग ऑफ़ शिवा, संपादक ए के रामानुजन।
इतिहास में वीर शैव आंदोलन से जुड़े कवियों, रचनाकारों की एक लंबी सूची है। Akka Mahadevi इस आंदोलन से जुड़ी एक महत्वपूर्ण कवयित्री थीं। चन्न मल्लिकार्जुन देव
यानी शिव।
इनके आराध्य थे। बसवन्ना और अल्लामा प्रभु इनके समकालीन कन्नड़ संत कवि थे। कन्नड़ भाषा में अक्क शब्द का अर्थ बहिन होता है।
Akka Mahadevi अपूर्व सुंदरी थीं। एक बार वहाँ का स्थानीय राजा इनका अद्भुत अलौकिक सौंदर्य देखकर मुग्ध हो गया तथा इनसे विवाह हेतु इनके परिवार पर दबाव डाला। Akka Mahadevi ने विवाह के लिए राजा के सामने तीन शर्तें रखीं। विवाह के बाद राजा ने उन शर्तों का पालन नहीं किया, इसीलिए महादेवी ने उसी क्षण वस्त्राभूषण तथा राज परिवार को छोड़ दिया। पर यह त्याग स्त्री केवल शरीर नहीं है। इसके गहरे बोध के साथ महावीर आदि महापुरुषों के समक्ष खड़े होने का प्रयास था। इस दृष्टि से देखें तो मीरा की पंक्ति, तन की आस कबहू ना कीनी, ज्यों रणमाही सूरो, अक्क पर पूर्णतः चरितार्थ होती हैं। पृष्ठ संख्या 170 अक्क के कारण शैव आंदोलन से बड़ी संख्या में स्त्रियाँ, जिनमें अधिकांश निचले तबकों से थीं, जुड़ी और अपने संघर्ष और यातना को कविता के रूप में अभिव्यक्ति दी। इसी प्रकार Akka Mahadevi की कविता पूरे भारतीय साहित्य में इस क्रांतिकारी चेतना का पहला सर्जनात्मक दस्तावेज़ है और संपूर्ण स्त्रीवादी आंदोलन के लिए एक अजस्र प्रेरणा स्रोत भी। यहाँ इनके दो वचन लिए गए हैं। दोनों वचनों का अंग्रेज़ी से अनुवाद केदारनाथ सिंह ने किया है। प्रथम कविता या वचन में इंद्रियों पर नियंत्रण का संदेश दिया गया है। यह उपदेशात्मक न होकर प्रेम भरा मनुहार है। दूसरा वचन एक भक्त का ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण है। चन्न मल्लिकार्जुन की अनन्य भक्त Akka Mahadevi उनकी अनुकंपा के लिए हर भौतिक वस्तु से अपनी झोली खाली रखना चाहती है। वे ऐसी निस्पृह स्थिति की कामना करती हैं जिससे उनका स्व या अहंकार पूरी तरह से नष्ट हो जाए। पृष्ठ संख्या 170।
एक,
हे भूख मत मचल,
प्यास, तड़प मत,
हे नींद मत सता,
क्रोध मचा मत उथल पुथल,
हे मोह पाश अपने ढील,
लोभ मत ललचा,
हे मद मत कर मदहोश,
ईर्ष्या जला मत,
ओ चराचर मत चूक अवसर।
आई हूँ संदेश लेकर चन्न मल्लिकार्जुन का। दो, हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर, मंगवाओ मुझसे भीख। और कुछ ऐसा करो कि भूल जाऊँ अपना घर पूरी तरह। झोली फैलाऊं और न मिले भीख। कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को तो वह गिर जाए नीचे। और यदि मैं झुकूं उसे उठाने तो कोई कुत्ता आ जाए और झपट कर छीन ले मुझसे। पृष्ठ संख्या एक सौ बहत्तर।
अभ्यास।
कविता के साथ। एक, लक्ष्य प्राप्ति में इंद्रियाँ बाधक होती हैं। इसके संदर्भ में अपने तर्क दीजिए।
दो, ओ चराचर मत चूक अवसर, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए।
तीन, ईश्वर के लिए किस दृष्टांत का प्रयोग किया गया है? ईश्वर और उसके साम्य का आधार बताइए।
चार, अपना घर से क्या तात्पर्य है? इसे भूलने की बात क्यों कही गई है?
पाँच, दूसरे वचन में ईश्वर से क्या कामना की गई है और क्यों?
कविता के आसपास।
एक, क्या Akka Mahadevi को कन्नड़ की मीरा कहा जा सकता है? चर्चा करें।
शब्द छवि, पाश,
यानी जकड़, यानी ढीला करना, यानी नशा, अर्थात जड़ और चेतन,
ढील, मद, चराचर, चन्न मल्लिकार्जुन।
अर्थात शिव।